हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Baal study में। तो आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं कक्षा दसवीं का Biology का chapter 5, जिसका नाम है niyantran evn samnvy का जो है हम लोग इसमें वीडियो में लघु उत्तरीय प्रश्न करने वाले थे। इसका अति लघु उत्तरीय प्रश्न करवा चुके हैं, अगर आप वो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे या तो एंड स्क्रीन में डाल देंगे, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। लास्ट वाला जो आता है ना, दो वीडियो इधर एक इधर आता है, तो वहाँ से आप भी जाके देख सकते हो, उसमें डाल देंगे। तो चलिए हम लोग जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह का जब वीडियो हम डालते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए देखिए, पहला नंबर क्वेश्चन क्या है कि जीवों के अंगों एवं अंगतंत्रों के कार्यों का समन्वय एवं नियंत्रण क्यों जरूरी है, ठीक ना, क्यों जरूरी है, जो इसका देखिए उत्तर देखिए, इसका उत्तर हो जाएगा कि जैव कार्यों के पूर्ण संचालन के लिए प्रत्येक जीवों के अंगों एवं अंगतंत्रों का समन्वय तथा नियंत्रण जरूरी है, ठीक ना, जरूरी है, ये हो जाएगा इसका उत्तर। दूसरा देखिए कि जिब्रेलिन्स की मुख्य उपयोगिता क्या है। जो जिब्रेलिन्स है उसका उपयोग हम लोग क्या करते हैं, मतलब उसका मेन चीज़ में उपयोग क्या चीज़ में करते हैं हम लोग। तो देखिए दूसरा का उत्तर देखिए हो जाएगा कि कोशिका विभाजन एवं कोशिका दीर्घन, कोशिका विभाजन एवं कोशिका दीर्घन द्वारा ये पौधे के स्तंभ की लंबाई में वृद्धि करते हैं। स्तंभ मतलब जो सीधे जो जाता है ना पौधा, इसकी लंबाई को क्या करता है, ये वृद्धि करता है। पौधे के स्तंभ में क्या करते हैं, वृद्धि करते हैं, बढ़ाते हैं। इनका उपयोग बृहद आकार के फलों एवं फूलों के उत्पादन में किया जाता है, यानी कि उनका जो उपयोग है, बड़े-बड़े जो फूल होते हैं और फल होते हैं, उनको क्या करते हैं, मतलब बढ़ाने में, यानी कि बढ़ाने में क्या करते हैं, मदद करते हैं, ठीक ना। चलिए अब अगला नंबर, तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि ऑक्सीजन की उपस्थिति कहाँ होती है। तो ऑक्सीजन की उपस्थिति देखिए यहाँ पे उत्तर है, पौधों में ऑक्सीजन की उपस्थिति शीर्ष स्तंभ पर होती है। शीर्ष स्तंभ यानी स्तंभ जो है उसके ऊपर वाले भाग पे, जैसे ये मान के चलिए पेड़ है, यहाँ पे पेन जो है ख़त्म हो चुका है, नहीं चल रहा है, यहाँ पे देखते हैं दूसरा पेन है, नहीं है। तो यहाँ पे जो पेड़ है मान के चलिए पेड़ है, तो इसके जो ऊपरी जो भाग होता है ना, यानी कि शीर्ष ऊपरी भाग को के मतलब जो बोल रहा है कि पौधे में ऑक्सीजन की उपस्थिति शीर्ष स्तंभ पर होती है। कहाँ होती है ऑक्सीजन की उपस्थिति, कहाँ होती है, शीर्ष स्तंभ पर, यानी जो ऊपर वाला जो हिस्सा होता है ना वहाँ पे। ये कार्बनिक यौगिक हार्मोन कोशिका विभाजन एवं कोशिका दीर्घन में सहायक होते हैं। ये हो जाएगा इसका तीसरा उत्तर। देखिए चौथा है, देखिए हम लोग जल्दी जल्दी से इसका उत्तर देख लेते हैं। चौथा देखिए, वृद्धि नियंत्रक पदार्थ से आप क्या समझते हैं। तो वृद्धि नियंत्रक जो पदार्थ होता है उससे आप क्या समझते हैं, देखिए इसका उत्तर हो जाएगा पौधों में पाया जाने वाला वैसा कार्बनिक यौगिक जो पौधे से उत्पन्न नहीं होते, जो पौधे से उत्पन्न नहीं होते, परंतु पादप हार्मोन की तरह कार्य करते हैं, परंतु पादप हार्मोन की तरह कार्य करते हैं। पादप मतलब होता है पेड़ पौधे, यानी पेड़ पौधे में जो हार्मोन जो निकलते हैं उस तरह से कार्य करते हैं एवं पौधों में वृद्धि करने में सहायक होते हैं, और पौधों में वृद्धि करने में सहायक होते हैं, उसे वृद्धि नियंत्रक पदार्थ कहा जाता है, उसे वृद्धि नियंत्रक पदार्थ कहा जाता है। ये देखिए चौथा का उत्तर। चलिए अब हम लोग देखते हैं पांचवा का उत्तर। पांचवा देखिए है, पांचवा पहले देखिए आप लोग क्वेश्चन देखिए क्या है, बोल रहा है कि अगर स्तंभ शीर्ष काट दिया जाए, अगर स्तंभ शीर्ष काट दिया जाए तो पौधे पर क्या असर पड़ेगा। स्तंभ शीर्ष मतलब ऊपर वाला जो है ना, ऊपर जो पेड़ है उसके ऊपर वाला हिस्सा को काट दिया जाता है। आप लोग देखते भी होंगे, जैसे पपीता का पेड़ हो गया तो उसके ऊपरी हिस्सा को क्या कर दिया जाता है, काट दिया जाता है। तो वही बोल रहा है कि अगर स्तंभ शीर्ष को काट दिया जाए तो पौधे पर क्या असर पड़ेगा। तो क्या असर पड़ेगा, देखिए इसका उत्तर हो जाएगा कि अगर स्तंभ शीर्ष काट दिया जाए तो पौधे की लंबाई में वृद्धि रुक जाएगी। अगर काट देंगे, मान चलिए देखिए पौधा है, इसका ऊपर वाला हिस्सा काट देंगे तो पौधा बढ़ेगा, आगे नहीं बढ़ेगा, वृद्धि नहीं होगी और पार्श्विक शाखाएं निकलने लगेंगी। और अगर काट दी यहाँ से तो इसके साइड साइड जो है पौधे के जो है शाखा है वो क्या होगा, निकलने लगेगा। इससे बीज रहित फलों के उत्पादन में सहायक हो जाता है। ये देखिए पांचवा का उत्तर। छठा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है। छठा नंबर क्वेश्चन है कि साइटोकाइनिन की कोशिका विभाजन में क्या उपयोगिता है। जो साइटोकोनिन जो है ना, इसको कोशिका विभाजन में विभाजन में क्या उपयोगिता है, क्या मतलब इसमें हम लोग जो उपयोग करते हैं साइटोकाइनिन का, ठीक ना, कोशिका विभाजन में। इसका देखिए छठा का उत्तर हो जाएगा कि साइटोकाइनिन कोशिका द्रव्य के विभाजन में मुख्य भूमिका अदा करती है। इसी के द्वारा पत्तियां अधिक समय तक हरी और ताज़ी रहती है। यानी कि साइटोकाइनिन के द्वारा ही जो है पत्तियां जो है अधिक समय तक हरी और ताज़ी रहती है। तो यहाँ से ऑब्जेक्टिव भी पूछा जाता है कि किसके कारण जो है पत्तियां अधिक समय तक हरी और ताज़ी रहती है, तो साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन के कारण, ठीक ना। चलिए छठा का उत्तर हो गया। अब चलते हैं हम लोग सातवां नंबर क्वेश्चन। सातवां नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि छुई मुई की पत्तियां किस गति को दर्शाती है, हमारी टांगों की गति से यह कैसे भिन्न है। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, थोड़ा सा लंबा है बट आ, मतलब सटीक है। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, जब हम किसी छुई मुई की पत्तियों को स्पर्श करते हैं, मतलब जब छूते हैं तो वह मुड़कर बंद हो जाती है। छुई मुई का आप लोग पौधा देखेंगे ना, जब उसको छुइएगा तो क्या हो जाएगा, बंद हो जाता है, मुड़ के बंद हो जाता है, जैसे शर्माता है जैसे होता है। ऐसी गति का वृद्धि से कोई संबंध नहीं। और जब वो बंद होता है ना तो ऐसी गति जो गति जो कर रहा हो रहा है वृद्धि से कोई संबंध नहीं है, नहीं है। ऐसा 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 उद्दीपन के कारण होता है। ऐसा किस कारण होता है, उद्दीपन के कारण होता है। हमारी टांगें छोटी से बड़ी होती है। हमारी टांगें क्या होती है, छोटी से बड़ी होती है, यानी इस इसमें वृद्धि संबंधित होती है। हमारी जो टांग है बच्चा में क्या होता है, छोटा होता है फिर बड़ी होती है, यानी इसमें क्या क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है। लेकिन छुई मुई पौधे में मुड़कर बंद हो जाने पर पुनः थोड़े समय बाद वही स्थिति में आ जाती है। लेकिन जो छुई मुई का जो पौधा होता है उसको एक बार टच कर दिए, अगर वो मुड़ गया तो फिर क्या होता है, थोड़ा देर के बाद जैसे था वैसे आ जाता है, यानी कि अपनी स्थिति में क्या आ जाती है, पुनः वापस आ जाती है। तो ये था देखिए सातवां का उत्तर। अब हम लोग देखते हैं आठवां नंबर क्वेश्चन। आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि पौधों में प्रकाश अनुवर्तन किस प्रकार होता है। जो पौधों में प्रकाश अनुवर्तन होता है वो किस प्रकार होता है, देखिए इसका उत्तर, इसका उत्तर हो जाएगा कि इसमें पौधों के अंग प्रकाश की ओर गति करती है। पौधों की जो अंग है प्रकाश की ओर गति करती है। जैसे आप लोग देखते होंगे कि कोई कोई पौधा जो होता है अगर उस पर मतलब जैसे यहाँ से यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे एक पेन है लेकिन चलेगा तब ना देखते हैं। जैसे मान चलिए ये देखिए है, ये देखिए एक क्या है, यहाँ पे एक घर है, ठीक ना। और यहाँ पे देखिए लगा हुआ है पेड़, मान चलिए यहाँ पे जो है एक पेड़ लगा हुआ है, यहाँ पे क्या है एक पेड़ लगा हुआ है। अब क्या हो रहा है कि धूप जो है यहाँ तक आ रहा है, धूप जो है यहाँ तक आ रहा है। तो क्या होता है ना कि पौधा जो है इधर झुकने के बजाय क्या करेगा, उधर की ओर झुकेगा, उधर बहुत झुक जाएगा, बहुत ही ज़्यादा झुक जाएगा उधर। क्यों? क्योंकि वो प्रकाश की ओर गति करता है, जो पौधा है वो प्रकाश की ओर गति करता है ताकि वो अपना भोजन बना सके, समझे। तो देखिएगा कि अगर प्रकाश जो है, अगर धूप जो है थोड़ा सा पौधे से दूर जा रहा है, अगर पौधे पर नहीं लग रहा धूप, तो जिधर पौध धूप आ रहा है ना उधर की ओर झुकेगा। तो वही देखिए इसका उत्तर हो जाता है कि इसमें पौधे के अंग प्रकाश की प्रकाश की ओर गति करती है। इस प्रकार की गति तने के शीर्ष भाग या पत्तियों में स्पष्ट दिखती है। यानी कि क्या क्या गति करता है, तो उसका तना करता है, शीर्ष, शीर्ष यानी ऊपरी हिस्सा करता है और पत्तियां करती है। अब नौवां नंबर क्वेश्चन देखिए कि नौवां नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, जंतुओं के शरीर में स्थित तंत्रिका तंत्र का क्या काम है। जो जंतुओं के शरीर में जो स्थित है तंत्रिका तंत्र, उसका क्या काम है जो हमको बताना। तो नौवां का देखिए उत्तर हो जाएगा कि जंतुओं के शरीर में उपस्थित तंत्रिका तंत्र का कार्य प्यास, भूख, रोग आदि का पता लगाता है, ठीक ना, पता लगाता है। यानी कि तंत्रिका तंत्र का जो काम है जंतुओं के शरीर में, वो क्या करना, भूख, भूख मतलब प्यास, भूख, रोग आदि का पता लगाना है, ठीक ना। चलिए अब हम लोग देखते हैं दसवां नंबर क्वेश्चन। दसवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि मनुष्य के तंत्रिका तंत्र के विभिन्न भाग कौन-कौन से हैं तथा ये किन-किन रचनाओं से बनते हैं, हमको ये बतलाना है, इसका उत्तर बतलाना, ठीक ना। तो चलिए हम लोग दसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे का आंसर देखिए, देखिए दस बोल रहा है कि मनुष्य के तंत्रिका तंत्र का तीन भाग है। पहला है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, जिसका देखिए क्या काम है, ये मस्तिष्क तथा स्पाइनल कॉर्ड से बना होता है। किससे बना होता है? मस्तिष्क तथा स्पाइनल कॉर्ड से बना होता है। दूसरा है परिधीय तंत्रिका तंत्र, ये कपाल और मेरुरज्जु का बना होता है। तीसरा है स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, ये कुछ मस्तिष्क और कुछ मेरुरज्जु का बना होता है, यानी कि थोड़ा सा मस्तिष्क का भाग होता है और थोड़ा सा मेरुरज्जु का भाग होता है और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र बन जाता है। ये था देखिए कौन सा दसवां का उत्तर। अब हम लोग देखते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि मस्तिष्क के महत्वपूर्ण कार्यों का उल्लेख करें। मस्तिष्क के महत्वपूर्ण कार्यों का हमको क्या करना है, उल्लेख करना है, यानी दिमाग के कार्यों को बताना है। तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा मस्तिष्क का कार्य लिख के आप लोग डैश दीजिएगा, लिखिएगा मस्तिष्क तंत्रिका तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण भाग है ना। मस्तिष्क जो है तंत्रिका तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण भाग है, क्योंकि इसी से जो है पूरा शरीर को कंट्रोल किया जाता है। इसके द्वारा अनेक जैव कार्यों का समन्वय होता है। मस्तिष्क का प्रमुख कार्य निम्नलिखित है। ये सभी आप लोग जो है लिख लीजिएगा चार, ठीक है, एक दो तीन चार। अगर इसके डैश देके अगर आप लोग लिखे लगेगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसके बारे में अगर बताने लगेगा तो ये दीर्घ उत्तरीय में प्रश्न पूछना चाहिए था, लेकिन लघु उत्तरीय में पूछ लिया, इसलिए बस ये सभी आप लोग लिख लीजिएगा। इसके कार्य है, पहला देखिए आवेग ग्रहण, दूसरा है ग्रहण किए गए आवेगों की अनुक्रिया, तीसरा विभिन्न आयोगों का सहबंधन और चौथा सूचनाओं का भंडारण। ये इस तरह से आप आप लोग लिख लीजिएगा।
अब बारह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम लिखे। जो मनुष्य के शरीर में जो पाए जाने वाले अंतःस्रावी ग्रंथि है उनके नाम लिखना। कौन कौन से अंतःस्रावी ग्रंथि पाए जाते हैं उसके नाम लिखते हैं। देखिए इसका उत्तर हो जाएगा मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली ग्रंथियाँ ग्रंथियाँ हैं कौन कौन है। देखिए पहला पिट्यूटरी ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पाराथायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि और जनन ग्रंथि। और एक दो होते हैं लेकिन यही आप लोग पांच याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है यहाँ पे कि पिट्यूटरी ग्रंथि मास्टर ग्रंथि क्यों कहलाती है। पिट्यूटरी ग्रंथि जो है वो मास्टर ग्रंथि क्यों कहलाती है, इसका देखिए उत्तर हो जाएगा यहीं पे देखिए उत्तर है इसका कि पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है क्योंकि ये शरीर के अन्य सभी ग्रंथियों का niyantran evn samnvy करता है। यानी जितना भी पूरे शरीर में जो मतलब आ, ग्रंथि है उसको क्या करता है, niyantran करता है और समन्वय करता है तथा शरीर के महत्वपूर्ण अंगों के विकास में सहायक होता है। और जो जो महत्वपूर्ण जो अंग है हमारे शरीर में उसके विकास में क्या करता है, ये सहायता करता है। इसलिए इसको जो पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं। ऑब्जेक्टिव यहाँ से बनता है कि किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं, तो आप लोग याद रखिएगा पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। अब देखिए अगला number question, last number question देखिए है, लास्ट नंबर क्वेश्चन चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए कि हार्मोन थायरॉक्सिन का क्या महत्व है। तो इस, इसका देखिए उत्तर हो जाएगा, यहाँ पे पेन खत्म हो गया था इसलिए ये पतला वाले पेन से लिखे। जो थायराइड ग्रंथि के द्वारा हार्मोन बनता है उसे थायराइड ग्रंथि कहते हैं। हमसे यही पूछ रहा था हार्मोन थायरॉक्सिन का क्या महत्व है, तो देखिए हार्मोन थायरॉक्सिन पहले कहते हैं कि इसको ये देख लीजिए, तो बोला जो थायरा जो थायराइड ग्रंथि के द्वारा हार्मोन बनता है उसे थायरॉक्सिन कहते हैं। ये आयोडीन की मात्रा से जुड़ा होता है, मतलब आयोडीन की कमी के कारण जो होता है थायरो थायरो आयोडीन की कमी के कारण होता है थायरॉक्सिन हो जाता है। क्या हो जाता है, थायरॉक्सिन, जिसको घेंघा रोग बोलते हैं हम लोग, ठीक ना। तो आप लोग इसका जो उत्तर है ये वाला लिख लीजिएगा, चौदह का उत्तर। तो ये देखिए जो है इसका लघु उत्तरीय प्रश्न भी हो गया ख़त्म। अभी जो है इसका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएगा जो कि सात क्वेश्चन है, तो इसका अगला वीडियो में आएगा, ठीक ना। इसका अति लघु उत्तरीय जो है आपको देखिए सामने दिख रहा होगा, ठीक ना, तो सामने से आप लोग उसको क्लिक करके लिख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।